Hello everyone, welcome to our channel. आप सभी स्टूडेंट्स के लिए आज की वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपसे RRB NTPC CBT two exam date को डिस्कस करूंगा। साथ ही साथ आप लोग जान पाओगे कि आपका group d का एग्जाम कब हो सकता है। आपको जो एग्जाम कैलेंडर आउट हुआ है टीसीएस का, उसके थ्रू भी आप लोग समझ पाओगे कि आपका exam date कब का है। साथ ही साथ रिजल्ट के लिए आपको कितना वेट करना है ये भी आज की इस वीडियो में आप लोग जान पाओगे। फिर चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जैसे ही मैं आप लोगों के लिए नेक्स्ट वीडियोस को लेके आऊँ आप तक इन्फॉर्मेशन पहुँच सके। फिर चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। देखो, सबसे पहले जितने भी लोग RRB NTPC CBT 1 exam result का वेट कर रहे हो, पहले मैं उनका कंफ्यूजन दूर कर दूं। देखो, आपका जो ntpc cbt 1 का जो रिजल्ट आता है, उसके बाद आपका cbt 2 का जो पेपर होता है वो 40 डेज़ के अंदर अंदर हो जाता है आपका मैक्सिमम टाइम 40 डेज़ का। तो इसके लिए सबसे पहला काम जो था वो cbt 2 का जो एग्ज़ाम स्लॉट है वो तय करना था टीसीएस का काम। अब ये जो काम है ये कंप्लीट हो चुका है, इसलिए आपका जो रिजल्ट है वो कभी भी दिया जा सकता है। ये रेलवे के मूड पे डिपेंड करता है कि वो कब आपका रिजल्ट दे। आपका रिजल्ट कल भी आ सकता है, आज भी आ सकता है, परसों भी आ सकता है, 5 दिनों के बाद भी आ सकता है, लेकिन बहुत ही जल्द आपका रिजल्ट आने वाला है, इस बात की पूरी पूरी गारंटी है। क्योंकि अभी मैं आपसे cbt 2 का exam date डिस्कस करूंगा। देखो, सबसे पहले ये जो डाटा है, इससे पहले मैं आपको बता दूं, एसएससी का एग्जाम और रेलवे का एग्जाम टीसीएस के द्वारा लिया जाता है, आप लोग जैसा कि जानते होंगे। और जो लोग नहीं जानते हो वो लोग जाओगे ऑफिशियल वेबसाइट पे, वहाँ पे आपको मिल जाएगा कंप्लीट डाटा, कंप्लीट डिटेल कि आपका जो एसएससी का है और रेलवे का एग्जाम है, कंप्लीट सभी एग्जाम्स की मैं बात कर रहा हूँ, वो सभी एग्जाम्स टीसीएस के द्वारा कंडक्ट कराए जाते हैं। तो यहाँ पे देखो, जब भी एग्जाम होगा तो टीसीएस ही लेगा। और आपका एसएससी और रेलवे का ये इतिहास गवाह है कि दोनों का एग्जाम कभी भी एक साथ नहीं हुआ, यानी कि सेम डेट में ना तो एसएससी का एग्जाम पड़ा है ना ही रेलवे का एग्जाम पड़ा है। तो उसके लिए क्या करोगे आप लोग, देखो उसके लिए आपको दो काम करना है। सबसे पहले आपको ये क्लियर होना चाहिए कि cbt 2 का exam date कब है। तो देखो ntpc cbt 2 का एग्जाम कब हो सकता है, पहले मैं आपको वो डाटा बता देता हूँ। आपका जो एसएससी एमटीएस का एग्जाम चल रहा है, वो एमटीएस का एग्जाम जो है वो 2 नवंबर तक का है। अब यहाँ पे देखो 2 नवंबर, मान लो ये नवंबर के फर्स्ट वीक या 1 नवंबर मान लो, कंप्लीट नवंबर में ये पेपर है। अब इसके बाद आपके पास जो टाइम बच जा रहा है, देखो नवंबर में टीसीएस के द्वारा कोई एसएससी का एग्जाम नहीं लिया जा रहा है, दिसंबर में कोई एग्जाम नहीं है, जनवरी में कोई एग्जाम नहीं है, फेब में एक एग्जाम है आपका। यहाँ पे आप लोग जब ध्यान से देखोगे देखो सबसे पहले सीएचएसएल का टीयर टू डिस्क्रिप्टिव, इससे टीसीएस का कोई लेना देना नहीं है, ये काम एसएससी का है, इसलिए यहाँ टीसीएस फ्री है। देखो नवंबर फ्री है, दिसंबर फ्री है, जनवरी में यहाँ फ्री है, लेकिन जनवरी में एक पेपर जो है आपका सीजीएल टीयर टू का एग्जाम वो एक केवल एक डेट में है आपका 28 को। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो केवल एक दिन बिजी है, बाकी सब फ्री है। यानी कि आपके पास जो टाइम बच गया, यहाँ देखो टीयर थ्री का डिस्क्रिप्टिव ये भी छः फेब को है, यानी कि डिस्क्रिप्टिव से टीसीएस का कोई लेना देना नहीं है। इस बीच में टीसीएस बिल्कुल फ्री है, वो एग्जाम आपका कंडक्ट करा ले जाएगा। इसके बाद देखो सिलेक्शन फेज, फेज नाइन जो है सिलेक्शन पोस्ट का, उसका एग्जाम जो है वो फेब से शुरू हो रहा है, यानी कि आपके पास जो टाइम है एग्जाम का वो देखो कब से कब तक फ्री हो। नवंबर फ्री है आपके लिए, दिसंबर फ्री है, जनवरी फ्री है, और यहाँ पे फेब से एग्जाम शुरू हो रहा है तो फेब छोड़ दो, यानी कि तीन महीने का टाइम है। इस तीन महीने में ये तो हंड्रेड परसेंट गारंटी है जो आपका ntpc cbt 2 का एग्जाम कंडक्ट करा लिया जाएगा। अब रही बात group d exam की, तो देखो group d exam में अप्रॉक्स सवा सौ करोड़ जो है वो स्टूडेंट्स हैं जिनका एग्जाम होना है। अब सवा सौ करोड़ का, और ये जो टाइमिंग है वो नब्बे मिनट है एग्जाम का, आप लोग जानते होंगे क्योंकि ntpc में भी नब्बे है, group d में भी नब्बे मिनट का टाइम मिलता है। तो एग्ज़ाम जो कंडक्ट कराया जाएगा आपका वो मैक्सिमम दो शिफ्ट में एग्ज़ाम कराया जाता है कंडक्ट। और हम लोगों ने देखा था यहाँ पे जनवरी, फरवरी और मार्च कंप्लीट तीन महीने का टाइम लगा था ntpc एग्ज़ाम कंडक्ट कराने में। तो मान लो आप इस बीच में यदि टीसीएस चाहे तो आपका एग्ज़ाम नवंबर से लेकर फेब तक ये करा दे, लेकिन यदि इनमें ईमानदारी हो तो ये उनके मूड पे डिपेंड करता है। लेकिन cbt 2 exam हो ही जाना है। यदि आप लोग फाइट करोगे, संघर्ष करोगे तो हो सकता है आपका exam date जो है आपको बहुत जल्द देखने को मिले। आने वाले दो से चार दिनों में आपको कोई डेट या नोटिस दिख जाए ntpc और group d से रिलेटेड। फिर चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही। ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों से साझा करना था कि ये जो टीसीएस का एग्जाम का कैलेंडर है वो आउट हो चुका है और उसमें तीन महीने का स्लॉट कंप्लीट खाली है, तो इस बीच में आपका रेलवे का एग्जाम कंडक्ट कराया जा सकता है। ये जानकारी थी आप लोगों के लिए। आशा करता हूँ आज की वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा आप लोगों के लिए। नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों के लिए जैसे कोई ऑफिशियल नोटिस दिखे मैं आप लोगों के लिए लेके आऊँगा। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.